Good morning students, today I am going to explain exercise sorry chapter thirteen mensuration. ये मेंसुरेशन जो चैप्टर है इसमें आपको दो चीज़ें पढ़नी होती हैं। मेंसुरेशन में आपको पढ़ना होता है पेरीमीटर और दूसरी चीज़ होती है एरिया। तो मेंसुरेशन जो होती है वो मेजरमेंट से रिलेटेड होती है। अब पेरीमीटर भी मेजरमेंट में आता है और एरिया भी मेजरमेंट में आता है। तो मेंसुरेशन में यहाँ पे देखिए ये आ रहा है पेरीमीटर और एरिया। तो सबसे पहले आपको ये समझना है कि पेरीमीटर होता क्या है और एरिया क्या होती है। अब क्या होता है देखिए यहाँ पे लिखा perimeter, the length of the outer boundary is the called perimeter. जो कोई भी बाउंड्री, जैसे ये भी चीज़ें बनी हुई हैं तो इनका जो बाहर बाहर का लेंथ है इनको आप ऐड कर दीजिए, इनको आप कहते हो पेरीमीटर। और पेरीमीटर की और भी डेफिनेशन आपको पता है, the outer surface, the outer body या outer boundary of the any closed diagram is called perimeter. Sum of all, sum of all sides in of any closed figure in any closed diagram is called perimeter. तो पेरीमीटर कई डेफिनेशन होती हैं, मतलब चार पूरे तरफ की साइड को आप ऐड कर दीजिए, जो लेंथ जो टोटल आएगा वही पेरीमीटर कहलाता है। तो एज it is देखिए यहाँ पे उसी तरीके से लिखा the length of the outer boundary, जो आउटर बाउंड्री के लेंथ होती है is called the perimeter. Clear. अब आते हैं एरिया पे। The surface of the region inside the boundary is called the area. मतलब अब पेरीमीटर आप समझ गए कि जो आउटर बाउंड्री होती है वो पेरीमीटर हो गई, लेकिन जो उसके बीच की जगह होती है the surface of the region inside the boundary, इस बाउंड्री के अंदर जो जगह होती है वो एरिया कहलाती है। जैसे आप देखिए किसी एक डायग्राम में, ये देखिए जैसे बना हुआ है, तो ये जो बाहर बाहर का one point eight one point eight ये क्या लिखा हुआ है, ये है पेरीमीटर, बाहर बाहर का आउटर बाउंड्री। लेकिन जो अंदर जहाँ देखिए एट सी लिखा है, ये जो खाली जगह है, ये जो स्पेस है, ये जो रीजन है, यहाँ पे एट सी लिखा और ये ये कहलाती है एरिया। वही लिखा हुआ है कि the surface of the region inside the boundary is called its area. तो एरिया और पेरीमीटर में बस यही डिफरेंस होता है कि जो पेरीमीटर होती है वो आउटर बाउंड्री होती है, जबकि द जो एरिया होता है वो inner space of any outer boundary, मतलब बाउंड्री जो होती है उसके अंदर का जो इनर स्पेस होता है, जो इनर सरफेस होता है, आप उसे एरिया कहते हो। अब इसमें क्या है, आपको इसमें पेरीमीटर, पेरीमीटर को आपने कई तरीके डिफाइन किया। देखिए यहाँ पे फिर एक बार और आ गया, पेरीमीटर होता है sum of all its side. तो जितने भी पेरीमीटर आपको निकालने हैं, किसी भी डायग्राम का निकालना हो तो जो भी उसकी साइड दी होती है सबको आप प्लस कर दीजिए। जैसे यहाँ पे लिखा है पेरीमीटर ऑफ ट्रायंगल, अगर किसी ट्रायंगल की साइड ए बी सी हो, मतलब ट्रायंगल में तीन साइड होती है, तो ये पी पेरीमीटर, पी पेरीमीटर से रिप्रेजेंट किया जाता है। P equal to A plus B plus C, यानी तीनों साइड को ऐड कर दीजिए, वो हो जाता है पेरीमीटर। इस तरीके से आपको पेरीमीटर, जैसे यहाँ पे आते हैं रेक्टेंगल का पेरीमीटर, ये भी आपको तैयार करना है। रेक्टेंगल में दो लेंथ होती है, दो ब्रेड्थ होती है। तो देखिए पेरीमीटर को होता है boundary outer sum of all side, तो L plus B plus L plus B, यानी देखिए दो लेंथ होती है दो ब्रेड्थ, तो देखिए two length plus two breadth, two common ले लिया, ब्रैकेट में क्या बचा टू एल प्लस बी, यानी टू लेंथ प्लस ब्रेड्थ। इस तरीके से आपको हर पेरीमीटर, हर डायग्राम का पेरीमीटर निकालना है तो आप उसके साइड को प्लस कर दीजिए। तो यहाँ देखिए पेरीमीटर पॉलीगॉन, अगर इस ये कोई पॉलीगॉन है, इसके साइड देखिए छोटी साइड देखिए ध्यान से लिखा A B C D E, इस तरीके की जो लिखा हुआ है इन सबको प्लस कर दीजिए, वो उसका पे, पेरीमीटर कहलाता है। मीन्स सबसे इजी डेफिनेशन आप समझ लीजिए, perimeter means sum of all side. तो इस तरीके से किसी भी डायग्राम का निकालना हो पेरीमीटर, आप इन सब यहाँ पे देखिए फार्मूले लिखे तो आप इस पर परेशान मत होइए। इक्विलेटरल ट्रायंगल आप जानते हैं तीनों साइड इक्वल होती है, तो तीनों साइड ए ए ए अगर ले लिया तो A plus A plus A three A, तो ये लिखा हुआ perimeter equal to three into A. अब इसको एक साइड निकालनी हो तो ये क्या है, यहाँ मल्टीप्लाई है, थ्री तो डिवाइड हो जाएगा, तो ए की वैल्यू जो होगी पेरीमीटर अपॉन थ्री, तो A equal to perimeter upon three. इस तरीके से आपको हर जितना भी इसमें दिया हुआ है, स्क्वायर है, रेगुलर पेंटागन है, रेगुलर हेक्सागोन है। मैं आपको एक चीज़ और बता दूं, रेगुलर मीन्स होता है ऐसा डायग्राम जिसकी सारी साइड्स इक्वल हो, जितनी भी साइड्स दी गई हों अगर वो इक्वल है तो उसको आप रेगुलर कहते हो। ये चीज़ें समझ में आ गई। तो इस तरीके से आप इसको प्रैक्टिस करिए, इसको तैयार करिए, फिर हम आपको एक्सरसाइज 13.1 और इसको ट्राई भी करिए, क्योंकि इससे पेरीमीटर अगर किसी का निकले, जो डायग्राम है सबको सम करते जाइए, सबका पेरीमीटर निकलता जाएगा। तो आप एक्सरसाइज को करिए, सॉल्व करिए, जो नहीं आएगा हम आपको नेक्स्ट वीडियो में आपको भेज देंगे। Thank you.